हेलो my dear students, कैसे हैं आप सभी लोग। आप सभी का स्वागत है Magnet Brains में, जहाँ मिलती है फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। Magnet Brains में आपको किसी भी तरीके के ट्रांजैक्शन पेमेंट की कोई भी नीड नहीं है, क्योंकि Magnet Brains एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म है जो हाई क्वालिटी एजुकेशन वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट डिलीवर करता है। साथ ही साथ E-Notes एंड ई बुक्स भी प्रोवाइड किए जाते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे गिवन जो लिंक है आप उसे क्लिक कर सकते हैं या आप विजिट कर सकते हैं Magnet Brains की वेबसाइट पे, जो है W W W dot Magnet Brains dot com. जैसे ही Magnet Brains की वेबसाइट आप विजिट करेंगे, आपको क्लिक करना है grab e notes and daily practice papers, videos, lectures, topic wise, subject wise सभी कुछ अवेलेबल हो जाएगा। हमारा हिंदी मीडियम चैनल भी अवेलेबल है यूट्यूब पे। अगर आपके फैमिली फ्रेंड्स कोई भी हिंदी मीडियम से है तो आप उन्हें बता सकते हैं कि Magnet Brains उनके लिए भी फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं। सो स्टार्ट करते हैं आज के हमारे बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, जो है activity 4.2 एंड साथ ही साथ हम पढ़ेंगे Poles of Magnets के बारे में। तो शुरू करते हैं इस सेशन को activity 4.2 से, जो है let us investigate. अब इस एक्टिविटी को करने के लिए आपको थोड़ी कीलें लेनी पड़ेंगी, ठीक है। जो आयरन, अ, फिलिंग्स होती हैं आपके घर में उनको लेना पड़ेगा। Very small pieces of iron जो होती हैं on a sheet of paper. तो अब आपके अगर घर में छोटे छोटे आयरन के फिलिंग्स हैं या छोटी छोटी कीलें हैं तो उनको ले लो। तो यहाँ पे उनको शीट ऑफ पेपर पे ऐसे स्प्रेड कर दो, ठीक है। ऐसे उन फिलिंग्स को शीट ऑफ पेपर पे ऐसे पूरे पेपर पे स्प्रेड कर दो, ठीक है। अब आपको लेना है place a bar magnet over them. अब इसके ऊपर आपको एक बार मैग्नेट लेना है, ठीक है। तो बार मैग्नेट हमने देखा था ना, जो मैग्नेट ऐसे स्ट्रेट शेप के होते हैं इसको हम बार मैग्नेट कहते हैं। अब आपको एक बार मैग्नेट लेना है। Tap that paper and observe carefully what happens to the iron filling. अब इसी मैग्नेट से इस पेपर को ऐसे टैप करना है, ठीक है। आपने जैसे ही टैप करा आप नोटिस करोगे कि जितनी भी आयरन फिलिंग्स हैं ये इस मैग्नेट के पोल को जाके अट्रैक्ट कर जाएंगी, ठीक है। ये इस मैग्नेट के पोल को जाके अट्रैक्ट कर जाएंगी। आई बात समझ में? Now do you observe anything special about the way they stick to the magnet? क्या आपको कुछ स्पेशल लगा जिस तरीके से वो मैग्नेट के, अ, पोल्स को जाके स्टिक कर गई? तो आप नोटिस करोगे कि जितनी भी पतली पतली फिलिंग्स थी आयरन की वो पोल्स पे बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हुई थी और यहाँ पे कम अट्रैक्ट हुई थी। तो क्या है ऐसा स्पेशल जिससे ये जो आयरन की फिलिंग्स है ये पोल पे इतनी ज़्यादा अट्रैक्ट हो गई और बीच में कम हुई? तो ऐसा क्या है स्पेशल इन पोल्स पे? So students, do the iron filling stick all over the magnet uniformly? क्या ऐसा हुआ कि जितनी भी आयरन फिलिंग है वो इक्वल सारी जगह पे, अ, चिपकी? तो ऐसा नहीं है। तो नो, हमने ऑब्जर्व करा कि जो आयरन फिलिंग्स हैं वो मोर स्टिक हुई एट सम प्लेसेस। तो yes, so they got stuck at poles ज़्यादा when compare to the magnet uniformly. वो मैग्नेट जो आयरन फिलिंग्स हैं वो पोल्स पे ज़्यादा स्टिक हुई, ना कि पूरे मैग्नेट पे यूनिफॉर्मली स्टिक हुई। We find that maximum iron filling stick to the end of the bar magnet as shown in figure 4.4. और हमने नोटिस करा कि आयरन फिलिंग्स जो हैं वो ज़्यादातर मैग्नेट के एंड में, दोनों जो कोने हैं मैग्नेट के, उन दोनों कोने पे ज़्यादा ज़्यादा चिपकी हैं, ठीक है। और as shown while a very few of iron filling stick at the remaining part of the magnet, और उसी की जगह बहुत ही कम आयरन फिलिंग्स हैं जो remaining part of the magnet पे चिपकी, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा जो आयरन फिलिंग्स हैं वो दोनों मैग्नेट के एंड्स पे जाके चिपक गई। आई बात समझ में? चलिए अब आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बच्ची क्वेश्चन पूछ रही है, if we repeat this activity with magnet of other shapes do we also get the same result. अब इसी की जगह अगर मैं यू शेप्ड मैग्नेट लूं तो क्या उसके बाद भी ऐसा ही होगा? तो बिल्कुल यस, ऐसा ही होगा। क्या होगा कि यहाँ पे भी अगर आप आयरन फिलिंग्स लोगे तो ये जो आयरन फिलिंग्स हैं ये क्या करेंगी, ये जाके मैग्नेट के इधर एंड पे चिपक जाएंगी, ठीक है। बहुत ही कम यूनिफॉर्मली नहीं होगा, हर जगह पे बिल्कुल सेम नहीं चिपकेंगी, लेकिन end of the end of the U shaped magnet के चिपक जाएंगे, end of the U shaped magnet के ये आयरन फिलिंग्स जाके चिपक जाएंगी। तो अगर आप कोई और शेप का भी मैग्नेट लोगे तो ये सेम रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। Now these ends, these ends of the magnet are called the poles. ये जो दो एंड हैं जहां पे आयरन फिलिंग्स आके चिपकी, इनको हम क्या कहते हैं, पोल्स। ये क्या है, पोल्स ऑफ द मैग्नेट। और मैग्नेट के कितने पोल्स होते हैं, दो पोल होते हैं, एक होता है नॉर्थ पोल और एक होता है साउथ पोल। क्या होता है, एक होता है नॉर्थ पोल और एक होता है साउथ पोल। आई बात समझ में? तो हर मैग्नेट के दो पोल्स होते हैं, यानी कि दो कोने होते हैं, दो एंड होते हैं, एक होता है नॉर्थ पोल और दूसरा होता है south pole. So these end of the magnet are north pole and the south pole. Most of the iron filling stick to the poles of the magnets of any shape. और यहाँ पे आप कोई भी शेप का मैग्नेट ले आओ, उसके भी दो ही पोल होंगे, north pole and south pole. आई बात समझ में? सो, यहाँ पे कोई भी शेप का मैग्नेट हो उसके दो पोल्स होंगे और ये आयरन फिलिंग उसके पोल्स में ही ज़्यादा स्टिक होगी।
So if it is not possible to obtain a magnet with a single pole, और ऐसा बहुत ही इम्पॉसिबल है कि आप सिर्फ एक ही पोल का मैग्नेट बना पाओ, ऐसा नहीं हो सकता। हर मैग्नेट के दो ही पोल होते हैं। और मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊं कि अगर आपके पास एक बड़ा मैग्नेट है, फॉर एन एग्जाम्पल आपके पास एक बड़ा मैग्नेट है, ठीक है, आपके पास एक बड़ा मैग्नेट है और इस मैग्नेट का एक नॉर्थ पोल है, एक साउथ पोल है। आप है ना स्मार्ट बने, आपने स्मार्ट बन के एक हथौड़ा लिया और आपने उस हथौड़े को इसके ऊपर बैंग कर दिया। अब क्या हो गया, अब इस मैग्नेट के टुकड़े हो गए, अब इस मैग्नेट के टुकड़े हो गए। तो अब आपने बोला मैम अब तो हमारे पास सिर्फ नॉर्थ पोल बचा, अब तो हमारे पास सिर्फ साउथ पोल बचा। लेकिन ऐसा नहीं होता। अगर आपने इस मैग्नेट के टुकड़े कर दिए तो आपको क्या लगता है कि ये जो टुकड़ा है, ये जो टुकड़ा है, ये खुद में ही नॉर्थ साउथ पोल बना लेगा, मतलब यहाँ पे नॉर्थ हो जाएगा, ये साउथ पोल हो जाएगा। अब अगर आप मैं बात करूं इस टुकड़े की तो मैम यहाँ पे तो सिर्फ साउथ पोल बचा, ऐसा नहीं होता। छोटे से छोटे आयरन के टुकड़े का भी नॉर्थ साउथ पोल होता है। अगर आप एक बड़े आयरन के टुकड़े को छोटे छोटे पीसेस में कट कर दोगे तो वो छोटे छोटे पीसेस भी अपना नॉर्थ एंड साउथ होगा उसका, ठीक है। So it is not possible to obtain a magnet with a single pole. ये बिल्कुल इम्पॉसिबल है कि आप कोई भी मैग्नेट को एक पोल के साथ बना सकते हो। Okay, now if a magnet is broken into smaller pieces, अगर आप मैग्नेट को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ दो तो north and south pole always exist in pair. तो अपने आप नॉर्थ एंड साउथ पोल होगा उनका, क्योंकि नॉर्थ एंड साउथ पोल हमेशा पेयर में ही एग्जिस्ट करते हैं, कभी भी नॉर्थ अकेला साउथ अकेला नहीं एग्जिस्ट करता, ठीक है। So a single north pole और साउथ पोल के not exist. A single north pole और सिंगल साउथ पोल ये कभी भी एग्जिस्ट नहीं करते। छोटे से छोटे टुकड़े का भी नॉर्थ और साउथ पोल होगा। आई बात समझ में? इसी के साथ हमने फिनिश कर लिया है our topic poles of the magnet. I hope this knowledge is very much clear to you. ऐसे ही कई नॉलेजेबल नॉलेज को गेन करने के लिए फॉलो करते रहिए Magnet Brains को। Magnet Brains आपको E-Notes एंड ई बुक्स भी प्रोवाइड करते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे गिवन जो लिंक है आप उसे क्लिक कर सकते हैं या आप विजिट कर सकते हैं Magnet Brains की वेबसाइट पे जो है W W W dot Magnet Brains dot com. जैसे ही Magnet Brains की वेबसाइट आप विजिट करेंगे आपको क्लिक करना है grab e notes, daily practice papers, videos, lectures, topic wise, subject wise सभी कुछ अवेलेबल हो जाएगा। साथ ही साथ Magnet Brains आपको हिंदी इंग्लिश मीडियम दोनों ही मीडियम्स यूट्यूब पे प्रोवाइड करते हैं। आपके आसपास अगर कोई भी बच्चा हिंदी मीडियम से है, आपका कोई फैमिली मेम्बर, स्कूल मेट, कहीं भी, तो आप उन्हें बता सकते हैं कि Magnet Brains Hindi medium students को भी फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं। साथ ही साथ CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, Rajasthan board के साथ साथ Magnet Brains कई और कोर्सेज भी प्रोवाइड करते हैं, जैसे Vedic maths, crash course and spoken English. And students, हम आपको यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, व्हाट्सएप सभी जगह मिल जाएंगे। आपको बस Magnet Brains को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। एंड स्टूडेंट्स, मेरी नेक्स्ट वीडियो के लिए अपडेटेड रहिएगा। Till then stay tuned, happy learning and have a nice day.